IEX को बर्नस्टीन रिसर्च ने अपने पोर्टफोलियो से किया बाहर, जानिए किन स्टॉक्स पर आया उसका दिल। बर्नस्टीन ने कहा था कि आगे IEX को तमाम चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कंपनी को पीटीसी इंडिया जैसे कॉम्पिटिटर से प्राइस वार का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा टैरिफ सीलिंग भी कंपनी के लिए एक बड़ी चुनौती है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण वर्तमान तिमाही में IEX के वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिली है। बर्नस्टीन का ये भी मानना है कि ये स्टॉक ओवर वैल्यूड है। Brokerage house Bernstein research Bernstein research ने अपने पोर्टफोलियो से इंडियन एनर्जी एक्सचेंज IEX को बाहर कर दिया है। रिसर्च हाउस का मानना है कि साल 2023 की दूसरी तिमाही में बाजार में बढ़त देखने को मिलेगी। अपनी इस धारणा के आधार पर उसने रिलायंस इंडस्ट्रीज, बायोकॉन और महिंद्रा एंड महिंद्रा को अपने पोर्टफोलियो में जोड़ा है। गौरतलब है कि पिछले एक साल से IEX के स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिली है। यह करीब 35 फीसदी टूट गया है। हाल में आई रिपोर्ट से संकेत मिलते हैं कि डालमिया भारत ग्रुप IEX में अपनी 15 फीसदी हिस्सेदारी बेचने की तैयारी में है। बताते चलें कि IEX भारत का एक प्राइमरी पावर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। IEX के लिए तमाम चुनौतियां। अपनी पिछली रिपोर्ट में बर्नस्टीन ने कहा था कि आगे IEX को तमाम चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कंपनी को पीटीसी इंडिया जैसे कॉम्पिटिटर से प्राइस वार का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा टैरिफ सीलिंग भी कंपनी के लिए एक बड़ी चुनौती है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण वर्तमान तिमाही में IEX के वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिली है। बर्नस्टीन का ये भी मानना है कि ये स्टॉक ओवर वैल्यूड है। बायोकॉन की रेटिंग बढ़ाकर आउट परफॉर्म की। दूसरी तरफ बर्नस्टीन ने बायोकॉन की रेटिंग बढ़ाकर आउट परफॉर्म आउट परफॉर्म कर दिया है। ब्रोकरेज हाउस का कहना है कि अमेरिका के बायोसिमिलर मार्केट में पॉजिटिव बदलाव से कंपनी को फायदा होगा। इसके अलावा ब्रोकरेज फर्म ने रिलायंस इंडस्ट्रीज को फिर से अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया है, जबकि महिंद्रा और महिंद्रा के पोर्टफोलियो हिस्सेदारी में बदलाव किए हैं। ब्रोकरेज हाउस का मानना है कि कमजोर मानसून की संभावना के चलते ग्रामीण बाजार में मंदी देखने को मिल सकती है, जिसका असर महिंद्रा और महिंद्रा में देखने को मिलेगा। इसके अलावा बर्नस्टीन ने Infosys, Zomato, HDFC bank, Axis bank, State Bank of India, Cipla, Crompton consumer, UltraTech और एलटी को अपने पोर्टफोलियो में बनाए रखा है। निफ्टी में जल्द ही फिर से 18,000 और 18,500 का स्तर मुमकिन। अपनी इस रिपोर्ट में बर्नस्टीन ने कहा है कि कमोडिटी की कीमतों में गिरावट के चलते खपत वाली कंपनियों के मार्जिन में सुधार की उम्मीद है।
इसके साथ ही फाइनेंशियल और रियल एस्टेट कंपनियों को अर्ली साइकिल बेनिफिट मिलने की संभावना है। ब्रोकरेज हाउस का ये भी मानना है कि नियर टर्म में बाजार पॉजिटिव टर्न दे सकता है। निफ्टी में जल्द ही हमें एक बार फिर से 18,000 और 18,500 का स्तर देखने को मिल सकता है।